सबसे पहली बात तो ये मोहतरमा जो गिन्नी है, ये पहले ही अभय के साथ धोखे के साथ रिश्ते में जुड़ी हुई है, लेकिन उसके बाद जब अमन दिल से प्यार करता है अंजलि को, ये बात जानकर फिर से दो भाइयों के बीच में फूट लगाने की जो कोशिश कर रही है ना, यकीन मानिए गिन्नी, एक दिन जब सभी के सामने तुम गिड़गिड़ा कर माफी मांगने की कोशिश करोगी ना, तो तब तुम्हें कोई नहीं बचाएगा और तब तुम वापस अंजलि की शरण में ही जाओगे, क्योंकि यही वो Advocate Anjali Awasthi होगी जो तुम्हारी बहन होने के बाद, तुम्हारे सारे रंगों को जानने के बाद भी तुम्हें उस दिन माफ करेगी और शायद तब तुम्हें समझ में आएगा कि तुम्हारी बहन का दिल कितना बड़ा है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Times Of Media में, जहां पर आपके अपने पसंदीदा शो Advocate Anjali Awasthi से जुड़े एक और बड़े अपडेट को लेकर मैं वेणु कुमार आप सभी के सामने हाजिर हूं। जहां पर बात करें दोस्तों आने वाले एपिसोड की, तो भाई अब गिन्नी को यह बात समझ आ चुका है कि अभय और अमन के बीच में सही मौका आ चुका है वार लगाने का, बीच में गलतफहमी पैदा करने का। हालांकि दोस्तों देखो, अमन ने पहले बताया था कि वो अंजलि है जो इस लड़की से प्यार करता है, उसका नाम अंजलि है, सरनेम अवस्थी है, वो एडवोकेट है वगैरह वगैरह। ये सारे बातों को जानकर, ये बात सारी बातों को सुनकर गिन्नी को ये बात पता चल गया कि वो कोई और नहीं बल्कि वो लड़की उसकी बहन है, लेकिन उसकी बहन इस घर की बहू ना बने यही चाहती है हमारी गिन्नी। और यही नहीं बल्कि ये भी चाहती है कि वो केस भी हार जाओ और इस परिवार से थोड़ा दूर रहे। अब आपको पता है कि ये किस टाइप की औरत है भाई गिन्नी, और कैसे उसने अभय को फंसाया, अभय के साथ धोखा किया। और अभय किससे प्यार करता है? अभय भी वापस हमारी अंजलि से प्यार करता है, अमन भी अंजलि से प्यार करता है। तो इस पूरे सिचुएशन का फायदा उठा के ना गिन्नी एक नया बखेड़ा खड़ा करने वाली है। और इसीलिए दोस्तों अंजलि के लिए एक बहुत बड़ी बुरी खबर यह आने वाली है कि अमन अंजलि के अगेंस्ट हो जाएगा। अमन के दिलो दिमाग में यही छाएगा कि अंजलि तुम ऐसी औरत हो जो मेरे भाई और मेरे भाभी के घर गृहस्थी को तोड़ रही हो, अरे तुम उनके बीच पड़ रही हो। ये गलतफहमी अमन को जाएगी और इसीलिए बेचारा अमन अब अंजलि के खिलाफ जाएगा, जिसके चलते शायद थोड़ा बहुत अंजलि का केस थोड़ा बहुत वीक हो सकता है, लेकिन अंजलि के पास इतनी हिम्मत है, अंजलि के पास इतना हौसला है कि शायद उसका केस इतनी जल्दी ना डगमगाए और वो इतनी जल्दी हार ना माने। दोस्तों इस सीन को लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया कि क्या वाकई अमन इतना इतना कच्चा कमजोर रिश्ते में प्यार करता है अंजलि से कि उसका रिश्ता गिन्नी उसकी भाभी के बताने मात्र से टूट जाएगा? क्या लगता है आपको कमेंट के जरिए जरूर बताइएगा। दोस्तों ये थी आज के बंदा शो Advocate Anjali Awasthi जुड़ी एक और बड़ी अपडेट। मैं उम्मीद करूंगा आप लोग को वीडियो अच्छी लगी। बेशक वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों आपके अपने YouTube channel Times Of Media को, ताकि आप अपने पसंदीदा शो Advocate Anjali Awasthi से जुड़े सारे अपडेट को सबसे पहले पा सके। मैं वेणु कुमार जल्दी मिलूंगा आप सभी के सामने एक और नए अपडेट में, जहां पर बात करेंगे Advocate Anjali Awasthi के आने वाले अपकमिंग ट्रैक के बारे में। तब तक मुझे दोस्तों इजाजत और देखते रहे Advocate Anjali Awasthi को स्टार प्लस पर और एनी टाइम डिज्नी पर, हॉटस्टार पर, और पाते रहे दोस्तों को सारे अपडेट्स को Times Of Media पर, वो भी बिल्कुल फ्री में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।